नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि यदि आप अपना मूबाल को फोर्मेट करते हैं और फोर्मेट कर देने के बाद आपको अपने प्ले अश्टोर की एकाउंट क्रियेट करना होता है अपने प्ले अश्टोर में इमेल आडी और पासवर्ड डालके साइन इन करना होता है यदि आप अपने play store की login, id और password भूल गए हैं तो आप कैसे पता करेंगे कि हमारे play store की login, id और password क्या था यही इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं तो वीडियो को लाच तक देखिएगा बिल्कुल अस्किप मत किजिएगा दोस्तों अपने play store की login, id और password जानने के लिए open करते हैं अपने play store को play store open हो जाने के बाद यहाँ पे आपको एक option मिलेगा sign in का यहाँ पे लिखाव है sign in तो आपको click करना होगा यहाँ पे अब sign in पे click कर देने के बाद यहाँ पे आपको कुछ option मिलता है email और phone number यहाँ पे आपको option बिलता है forget email तो अगर आप अपना email id भूल गहीं आप अपना login id भूल गहें हैं तो यहाँ पे click कीजिएगा forget email पे forget email पे click कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप अपना mobile number डालिएगा क्योंकि आप email ID create करते हैं आप mobile number अबस से डाले होंगे आप वही mobile number को यहाँ पे डालिएगा यहाँ पे mobile number इंटर कर देने के बाद आपको यहाँ पे click करना होगा next पे अब यहाँ पे आपको अपना name डालना होता है यहाँ पे आप अपना first name डालिएगा इसके बाद यहाँ पे आप अपना last name डालिएगा दोस्तों आप email ID create करते समय आप जिस name से email ID बनाए थे वही नाम आपको यहाँ पे डालना होता है तो मैं यहाँ पर अपना नाम डाल रहा हूँ, यहाँ पर मैं अपना first name डाला हूँ, इसके बाद यहाँ पर last name डाला हूँ, इसके बाद यहाँ आपको click करना होगा यहाँ नेक्स्ट पर click करने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक option मिल रहा है, Google will send a verification code, mobile number यह है और इस mobile number पे एक opt भीज़ेगा verification करने के लिए तो आपको यहाँ पे click करना होगा send पे आप click किज़ेगा यहाँ पे अब यहाँ पे आपके mobile पे एक opt आता है वो opt को यहाँ पे डालना होता है यहाँ पे मेरे phone में opt आ चुका है और यह auto यहाँ पे fill up हो चुका है जैसे कब देख रहें कि यहाँ पे यह मेरा auto verify हो चुका है और यहाँ पे मेरा यह email ID दिखलाई दे रहा है कि मेरा यह email ID है इसे ही हम अपने play store में use करेंगे क्योंकि अब हमारा email ID मिल चुका है तो यहाँ पे हम click करेंगे इस email ID पे अब email ID पे click कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पे अपना password डलना होता है तो दोस्तों अगर आप अपना password भी भूल गए है तो मैं आपको वह भी बताऊंगा कि आप इसका password कैसे reset करके एक नया password set कर सकते हैं इसके लिए दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ भी password टाइप कर देना है कोई भी गलत गलत password यहाँ पे टाइप कर देना है इसके बाद आपको click करना यहाँ पे next पे next पे click कर देने के बाद दोस्तों यह password match नहीं कर रहा है इसलिए आपको यहाँ पे एक option मिल जाता है forget password का आप यहाँ पे click कीजेगा forget password पे forget password पे दोस्तों click कर देने के बाद यहाँ पे फिर से एक option मिल रहा है कि अगर आप अपना password भूल गए है तो आप जो पिछली बार password change किये थे वो जो पिछला password अगर आपको याद है तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं अगर आप वो भी password भूल गए हैं तो यहाँ पे आपको एक option और मिल रहा है try another way तो यहाँ पे आप click की जगा try another way अब दोस्तों यहाँ पे try another way पे click कर देने के बाद यहाँ पे हमें एक option मिल जाता है नया password create करने का यहाँ पे जैसे की लिखा हुए create a strong password तो यहाँ पे आप अपने उनसार से कोई a strong सा password create कर लिजेगा कोई password यहाँ पे आप बना लिजेगा दोस्तों password कम से कम 8 character का होना चाहिए और वो password आप a strong बनाईएगा जिसमें number और alphabetic दोनों हो तो यहाँ पे मैं अपना password बना लेता हूँ यहाँ पे password डाल देने के बाद आपको फिर से वही password यहाँ पे डालना होगा वो password को आप फिर से यहाँ पे type कीजेगा अब दोस्तों यहाँ पे मैं अपना password इंटर किया हूँ और इसके बाद फिर वही password यहाँ पे enter किया हूँ इसके बाद आपको click करना होगा यहाँ पे save password पे तो यहाँ पे click किजेगा अब दोस्तो save पे click कर देने के बाद यहाँ पे आपको click करना होगा I agree I agree पे click कर देने के बाद यहाँ पे आपकी account की information verify होती है और इसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा more पे more पे क्लिक कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ condition होती है आप चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं इसके बाद आप क्लिक कीज़ेगा accept क्योंकि आपको यह condition follow करना ही होगा अब आपकी play store की ID और password बन जाता है और यहाँ से आप चाहें तो check भी कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पे हम क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पे हमारा email ID दिखलाई दे रहा है और यहाँ से आप play store को use कर सकते हैं यहाँ से कोई भी game या फिर आप जो भी apps डाउनलोड करना चाहते हैं वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं तो यह थी छोटी से वीडियो कि play store की ID और password भूल जाने के बाद कैसे उसे दुबारा recover करें उमीद करता हूँ यह वीडियो आपके काम क्योंगी आपके helpful होगी दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई तो उसे लाइक कीजे share कीजे अपने दोस्तों WhatsApp फेस्बुक गरूप में और एसे सिंपल सिंपल वीडियो में अपने चैनल प्लेक आते रहत हूँ तो आप मेरे चैनल को जुरूर सस्क्राइब कीजेगा मिलते एक ने वीडियो हम तब तक लिए अपना ख्याल रखेगा बाई